Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे पेपर से butterfly. ये देखिए कितनी सुंदर लग रही है। ये बच्चे भी आराम से बना सकते हैं। इसको हम बनाकर घर पे डेकोरेट भी कर सकते हैं। ये बहुत ही इजी तरीके से बन जाती है। देखिए कितनी सुंदर लग रही है। तो आइए शुरू करते हैं। पहले हमें चाहिए एक शीट, ओरिगेमी शीट, एक स्टेपलर, एक सीज़र। तो आइए शुरू करते हैं। शीट को हम इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे, आराम से, बिल्कुल एकदम अच्छे से फोल्ड करेंगे। देखिए इस तरीके से, देखिए इस तरीके से प्रेस कर देंगे ताकि वो अच्छे से डार्क लाइन बन जाए। देखिए इस तरीके से, ये देखिए ये डार्क लाइन बन गई है। हम इस डार्क लाइन से इसको कट कर लेंगे। देखिए इस तरीके से आराम आराम से इस तरीके से हम दो पार्ट कर लेंगे। एक शीट के दो पार्ट कर लेंगे। देखिए इस तरीके से। अब हम एक शीट को इस तरीके से फोल्ड करेंगे, जिस तरीके से पहले फोल्ड किया है उसी तरीके से करेंगे। देखिए एक डार्क लाइन बना ली हमने। देखिए इस तरीके से। अब ये जो डार्क लाइन है इस तरीके से हम एक साइड फोल्ड करेंगे, लाइन तक ही आए फोल्ड। ऐसे ही हम दूसरी साइड से भी फोल्ड करेंगे। देखिए इस तरीके से, ऐसे ही हम दोनों तरफ से फोल्ड कर देंगे और हम इस तरीके से इसको फोल्ड कर देंगे। कुछ इस शेप में बन जाएगा। देखिए अब हम इसको पहले बाहर की तरफ फोल्ड करेंगे। छोटा छोटा फोल्ड करिएगा, बिल्कुल छोटा छोटा फोल्ड करना है। पहले बाहर की तरफ फोल्ड करना है, फिर अपनी साइड फोल्ड करना है अंदर की तरफ, और हमें इसको डार्क लाइन बनानी है। फिर बाहर की तरफ, फिर अंदर की तरफ। और जो भी फोल्ड करेंगे उसको एकदम प्रेस करके डार्क लाइन बनाइएगा। ऐसे ही हम दूसरी साइड से भी फोल्ड कर लेंगे, कुछ इस तरीके से। देखिए इस तरीके से फोल्ड हो जाएगा। अब हम इसको बिल्कुल सेंटर लेकर, बिल्कुल सेंटर लीजिएगा, सेंटर लेके हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे। देखिए इस तरीके से, ताकि जो हमारे ऊपर है इक्वल आने चाहिए, जो ऊपर का पेपर है एकदम इक्वल मिलना चाहिए आपस में। देखिए ये साइड में रख देंगे। अब जो हमारा दूसरा पेपर था जो हमने कट किया था, इसको हम उल्टा करेंगे और पहले अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे, फिर बाहर की तरफ फोल्ड कीजिएगा।
फिर अंदर की तरफ इस तरीके से सारा फोल्ड कर लेंगे। देखिए इस तरीके से फोल्ड हो जाएगा, अंदर बाहर की तरफ फोल्ड कर कर। इसको हम ऐसे फोल्ड कर देंगे। इसे भी हमने बिल्कुल सेंटर से फोल्ड करना है, इक्वल आना चाहिए ऊपर से। अब हम दोनों को जॉइंट कर देंगे। देखिए बिल्कुल सेंटर में जॉइंट कीजिएगा और स्टेपलर से इसको स्टेपलर कर देंगे। इसको अच्छे से स्टेपलर पेन लगाएंगे। देखिए बिल्कुल सेंटर पे लगाइएगा, इस तरीके से सेंटर पे लगा दी। और अब हम इसको धीरे धीरे आराम से ओपन कर देंगे। देखिए इस तरीके से हमने ओपन कर दी, हमारी butterfly एकदम रेडी है बनके। देखिए कितनी सुंदर बनी है butterfly. ये बहुत ही इजीली बन जाती है, बहुत ही आराम से बनती है, बच्चों को भी बहुत आराम से बनानी आ जाएगी। देखिए थैंक यू फ्रेंड्स मेरी वीडियो देखने के लिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई आइटम्स के साथ।